Good afternoon friends, एक बार फिर से स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel study with Ravi पर। इस वीडियो में मैं आपके लिए इडियम्स और फ्रेजेस का Part 1 लेके आया हूँ। Part 1 से लेके 19 तक मैं पहले ही बना चुका हूँ, 19 तक पार्ट मैं बना चुका हूँ इसके भी। तो आपको इसकी पीडीएफ मेरे टेलीग्राम ग्रुप पे मिल जाएगी। टेलीग्राम ग्रुप का नाम है study with ravi thakur, तो वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। अठारह, अठारह जून के, 18 जून के बाद वाली आपको सारी इसकी पीडीएफ मिल जाएगी 18 जून के बाद। तो टेलीग्राम पे आप सर्च कर सकते हैं 18 जून के बाद वाली जितनी भी वहाँ मैंने अपलोड किया है डॉक्यूमेंट सारे। तो चलिए शुरू करते हैं इडियम्स और फ्रेजेस का Part 1। तो फर्स्ट सेंटेंस है a shot in the dark. A shot in the dark, इसका मतलब होता है an attempt to guess something, अनुमान लगाना किसी भी चीज के बारे में, उसको बोला जाएगा a shot in the dark. Next है अ नटशेल, इसका मतलब होता है ब्रीफ, कोई भी चीज का संक्षेप करना, संक्षिप्त रूप में कहना किसी भी चीज को, उसको बोला जाएगा इन अ नटशेल। नेक्स्ट है from the bottom of one's heart, इसका मतलब होता है टू स्पीक फ्रेंकली, बिल्कुल स्पष्ट बोलना, बेधड़क बोलना, उसको बोला जाएगा from the bottom of one's heart. Next for better और वर्स, इसका मतलब होता है ऑलवेज और इन एवरी कंडीशन, चाहे अच्छा या बुरा हो, हर एक परिस्थिति में, हर स्थिति में, तो उसको बोला जाएगा फॉर बेटर और वर्स। नेक्स्ट है अ हार्ड नट टू क्रैक, इसका मतलब होता है अ डिफिकल्ट प्रॉब्लम और सिचुएशन टू सॉल्व और डील विद, मतलब कठिन परिस्थिति, उसको बोला जाएगा hard nut, sorry a hard nut to crack. Next hand in glove, इसका मतलब होता है वर्किंग क्लोजली विद समवन, और हम बोल सकते हैं वेरी इंटीमेट, घनिष्ठ संबंध होना, उसको बोला जाएगा hand in glove. Next lame excuse, इसका मतलब होता है अनसेटिस्फैक्टरी एक्सप्लेनेशन, मतलब झूठा बहाना बनाना, इधर उधर की बातें करना, किसी भी चीज के लिए झूठा बहाना बनाना, उसको बोला जाएगा लेम एक्सक्यूज। नेक्स्ट है एट अ लॉस, इसका मतलब होता है अनेबल और not knowing about what to do और से, घबरा जाना, कुछ भी पता नहीं है क्या बोलना है, किस तरह से क्या करना है, उसको बोला जाएगा एट अ लॉस। नेक्स्ट है in a black and white, इसका मतलब होता है इन राइटिंग, लिखित रूप में कोई भी चीज़ देना, मौखिक रूप में ना हो कर कोई भी चीज़ जो है वो लिखित रूप में हो, उसको बोला जाएगा in black and white. Next है स्टैंड बाय। स्टैंड बाय का मतलब होता है टू हेल्प और सपोर्ट समबडी और to be friend even in difficult times, अपने मित्र की या किसी की भी उसकी मुसीबत की घड़ी में साथ देना, सहायता करना उसकी, उसको बोला जाएगा स्टैंड बाय। तो ये Part 1 का अपना इडियम और फ्रेजेस का Part 1 का लास्ट सेंटेंस था। तो इसी तरह से मैं वीडियो बनाता रहूँगा इसके पार्ट 19 तक। आप इसकी ऑडियो सुनना चाहते हैं तो खबरी ऐप पे मुझे फॉलो कर सकते हैं। तो Part 1 में इतना ही, मिलते हैं पार्ट सेकंड के साथ इडियम्स और फ्रेजेस के। तब तक के लिए thank you, thanks for watching.